Swami Prasad Maurya. Swami Prasad Maurya अब चुनाव हार चुके हैं। लगातार जो रुझान आ रहे थे उसमें वो लगातार पीछे चल रहे थे। Fazilnagar से समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी थे, लेकिन अब वो चुनाव हार चुके हैं।
और ये उन तीनों चेहरों के साथ हुआ है ना, जो कि बीजेपी में बड़े चेहरे थे लेकिन बीजेपी छोड़ के गए, चाहे वो धर्म सिंह सैनी की बात हो वो भी लगातार पीछे चल रहे थे, चाहे वो दारा सिंह चौहान की बात हो वो भी लगातार पीछे चल रहे थे।
बिल्कुल।
और Fazilnagar से Swami Prasad Maurya के ऊपर स्टैंप लग चुकी है कि भाई Swami Prasad Maurya अब हार चुके हैं यहाँ से, बीजेपी से जाने के लिए बस बदली, वो कामयाब नहीं हुई।
और सबसे खास बात यह है, बिल्कुल बिल्कुल, और सबसे खास बात यह अनंत कि जिस तरह से बड़े चेहरे के रूप में आए थे समाजवादी पार्टी के साथ में, समाजवादी पार्टी ने भी भरोसा दिलाया था कि वो उनको भी एक तरह से भरोसा था कि शायद उन्हीं के भरोसे उनकी नैया जो है पूर्वांचल में पार हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर वो अपनी ही सीट नहीं संभाल पाए।
हम्म हम्म जी
अवधेश जी।
नहीं, सीट संभाल, आखिर जनता का, का रुझान अगर बदलता है राजनीति होने पर तो कास्ट इक्वेशन एक सीमा तक काम कर सकता है, लेकिन कास्ट के आधार पर आप वोट नहीं जीत सकते हैं।
हाँ हाँ हम्म
साथ ही साथ आप देखेंगे कि इस चुनाव में जो उस ढंग से कि आप सरकार में चार साल पांच साल रह गए या किसी पार्टी में चुनाव के समय आप पार्टी बदल के आते हैं तो आपकी स्वीकृति नहीं है। और ये केवल जनता का नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं, जो राजनीति पिछले सात साढ़े सात सालों में जो बदली है
जी हम्म।
जी।
उससे जो कलेक्टिव साइकोलॉजी, सामूहिक मनोविज्ञान जनता का मिला है, उसमें Swami Prasad Maurya जैसे को अगर नकार नहीं मिलता तो
हम्म।
हम्म
मैं इसको अस्वाभाविक मानता।
ठीक है।
उनकी पराजय वर्तमान राजनीति की स्वाभाविक परिणाम।